हेलो फ्रेंड्स, मैं अनामिका, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं मटर पुलाव की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही टेस्टी है। सडनली कोई गेस्ट आ जाए तो हम इसे फटाफट बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दो तेज पत्ती, एक स्टिक दालचीनी का, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, पाँच लौंग, आधा चम्मच जीरा, दस ब्लैक पेपर और ये चक्रफूल को हमने तोड़ लिया है। तो ये सारे होल मसाला को हम तेल में डालेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पे भूनने देंगे। इससे क्या होता है, गरम मसाले का आरोमा तेल में अच्छे से आ जाता है। तो आप कभी भी तेल हीट करके गरम मसाला न डालें, गैस के लो फ्लेम पे ही डालें और उसे अच्छे से भूनने दें। तो आप ध्यान से देखिए, गरम मसाला का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें आधा कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी एक मिनट तक प्याज के साथ भून लेंगे। अभी से ही मटर पुलाव की मसाले की खुशबू आने लगी। तो हमें इसे ब्राउन नहीं होने देना है, केवल इसका कच्चापन दूर करना है। लहसुन का कच्चापन दूर हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे मटर। तो ये मेरा ताजा मटर है, इसे हम डाल के और एक मिनट इसे भी अच्छे से भून लेंगे। ध्यान रहे, हम सारे प्रोसेस मीडियम फ्लेम पे कर रहे हैं। तो इसे हम एक मिनट तक तेल के साथ भूनेंगे। हमने मटर को एक मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अनुसार नमक। तो यहाँ पे हम डेढ़ चम्मच नमक डाल रहे हैं और साथ में हम डालेंगे नींबू का रस। तो यहाँ पे एक नींबू का रस हमने निकाल लिया है और इसे हम मटर के साथ मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होता है, मटर का कलर चेंज नहीं होता है।
अब हम इसमें डालेंगे चावल। तो हमने एक गिलास चावल को दो बार धो के पानी में डुबा के रख लिया था। इसे हम 10 मिनट तक पानी में रखने के बाद स्टेन किए।
अब हम इस चावल को मटर में डाल देंगे।
तो हमने चावल को डाल दिया है। अब हम इसे मटर के साथ ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीरे धीरे चलाते हुए एक मिनट तक हम मटर के साथ चावल को भी भून लेंगे। चावल पे तेल की अच्छी सी कोटिंग हो जानी चाहिए, फिर हम पानी डालेंगे। चावल को हमने भून लिया है। अब हम इसी ग्लास से एक ग्लास चावल लिए थे तो इसी ग्लास से हम सवा ग्लास पानी डालेंगे। तो ये हम एक ग्लास डालें और यहाँ पे वन फोर्थ ग्लास हम और पानी डाल रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, चावल, मटर सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, देंगे। उबाल आने के बाद हम ढक्कन को लगाएँगे। तो हमने चावल, मटर सबको अच्छे से मिक्स कर लिया, पानी सवा ग्लास डाल दिया। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम कर लेंगे। एक सीटी आने के बाद हम गैस को बंद करेंगे। प्रेशर कुकर में हमने एक व्हीसिल आने दिया और गैस को हमने अपने आप निकलने दिया। तो व्हीसिल हटा के हम देखेंगे गैस निकल चुका है। अब हम ढक्कन को खोलेंगे। तो आप ध्यान से देखिए कितना बढ़िया खिला खिला मटर पुलाव बनकर तैयार है। अब हम एक चम्मच से इसको साइड से ऐसे धीरे धीरे मिक्स कर लेंगे। एक एक दाना अलग अलग खिला हुआ तैयार हुआ है, न बीच में पानी बचा है, एकदम परफेक्ट पुलाव तैयार हुआ है। तो इसे अब हम सर्व करेंगे। तो हम एक प्लेट लेंगे और इसमें हम पुलाव को सर्व करेंगे। अब ध्यान से देखिए कितना बढ़िया दाना दाना अलग निकल रहा है। मटर पुलाव बनकर तैयार है। इसे आप भी जरूर ट्राई कीजिएगा। अगर आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। धन्यवाद।